B A part third B A part second का संतकालीन जो इतिहास चल रहा है, उसमें खिलजी वंश के संस्थापक जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का अध्ययन करेंगे। मैं मोर सिंह मीना कमला मोदी गर्ल्स कॉलेज से इसके बारे में आपके साथ चर्चा करूँगा। तो खिलजी वंश का संस्थापक जलालुद्दीन फिरोज खिलजी था। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी 1290 में शासक बना और बारह सौ छियानवे तक रहा ही लगभग। इसकी कहानी ये है कि जो बलबन के जो हम पीछे पड़ चुका, बलबन के जो उत्तराधिकारी थे वो कमज़ोर थे। बलबन के बाद उसने के खुसरो को उत्तराधिकारी नियुक्त किया था, लेकिन बना नहीं पाए और उसकी जगह केकुबाद को उत्तराधिकारी बनाया गया। केकुबाद ने ही इसको जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को शाइस्ता खां की उपाधि दी थी और jalaudeen khalji ने बारह सौ नब्बे में केकुबाद को मारकर क्यूमर्स को सुल्तान बनाया। उसको तीन महीने तक रखा, उसके बाद उसको भी मार दिया और बारह सौ नब्बे में खुद शासक बन गया और खिलजी वंश की स्थापना की। शासक बनने से पहले ये कई पदों पर रह चुका था, आर्य मालिक सैन्य विभाग के पद पर रह चुका था और उसके बाद ये शासक बनकर इसने केकुबाद के किलखोरी महल में अपना अभिषेक करवाया। ठीक है, ये जलालुद्दीन जो फिरोज खिलजी था उदार धार्मिक नीति का व्यक्ति था। उसकी शासन का आधार प्रजा की इच्छा थी। ऐसा घोषणा करने वाला पहला शासक था उस वह। उसने उदार नीति अपनाई, अपने मित्रों और शत्रुओं को भी ऊँचे पदों पर नियुक्त किया। दिल्ली का कोतवाल उसने फखरुद्दीन को नहीं उठाया, अवध का इकतदार मल्लू खां को नियुक्त किया। इन्होंने कई बार विद्रोह किए, फिर भी इनको पद से नहीं उठाया। अमीर खुसरो की पुस्तक मिफ्ताह उल फुतूह के अनुसार जलालुद्दीन अनेक हिंदू ढोल नगाड़े बजाते हुए महल के पास गुजरते थे, मूर्ति विसर्जन करते थे, लेकिन मैं कुछ नहीं कर पाता। यानी हिंदुओं के मामलों में भी ज़्यादा हस्तक्षेप वो नहीं करता था। अब jalaudeen khalji कुछ अभियान है विशेष। बारह सौ इक्यानवे में उसने रणथंभौर पर अभियान किया, लेकिन जीत नहीं पाया। तब उसने कहा कि वो मुस्लिम सरदारों के खून के बदले इस किले को नहीं जीतना चाहता, इस किले का महत्व मुस्लिम सेना के बहाल के बराबर भी नहीं है। ये jalaudeen khalji का कथन है। बारह सौ बानवे ईस्वी में अब्दुल्ला के नेतृत्व में मंगोल ने आक्रमण किया, जिसे जलालुद्दीन ने हरा दिया। बाद में मंगोलों के जो नेता था उलगू खां, उसके नेतृत्व में चार हजार मंगोल मुस्लिमों को, मुस्लिम सैनिकों को उसने इस्लाम ग्रहण करा के दिल्ली के आसपास मंगोलपुरी में बसवा दिया और अपनी पुत्री का विवाह उलगू से, उलगू खां से कर दिया। आगे ये धर्मांतरित मुसलमान नव मुस्लिम कहलाए। बारह सौ बानवे ईस्वी में मंडोर जोधपुर को जीता और संतुलित में मिलाया। बारह सौ चौरानवे में अली गुशाफ अलाउद्दीन खिलजी द्वारा मालवा भिलसा मध्य प्रदेश को जीता। इसके भतीजे ने, इसी के समय अली गुरशाफ ने मालवा और भिलसा को। मालवा भिलसा अभियान के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने उज्जैन, धारा, नगरी, चंदेल मंदिर को नष्ट किया।
इससे प्रश्नों को उसने अपने भतीजे को दामाद अली गुरसाब को कड़ा और मानिकपुर का सूबेदार बना दिया। वो धार्मिक सहिष्णु था, लेकिन कुछ अपवाद भी हैं। बारह सौ इक्यानवे बानवे में उसने ईरानी संत सिद्धि मुल्ला को सुल्तान की आलोचना करने पर मृत्युदंड दिया था। सिद्धि मुल्ला ने इसके खिलाफ विद्रोह कर दिया था, आलोचना की थी तो उसको मृत्युदंड दिया था, अन्यथा वो ज़्यादातर उदार धार्मिक रहा है। फिरोज खिलजी का अंत उसके भतीजे अली गुरशाफ अलाउद्दीन खिलजी ने बारह सौ छियानवे में किया। अली गुरसाफ ने बारह सौ छियानवे में फिरोज खिलजी से अनुमति लेकर देवगिरी मध्य प्रदेश रामचंद्र देव पर आक्रमण किया और वहाँ से काफ़ी धन लूटा और सुल्तान से क्षमा मांगने पर धन सौंपने के बहाने अली गुरशाफ ने अवध में सुल्तान फिरोज खिलजी को बुलाया और इख्तियारुद्दीन हूद अपने विश्वास पात्र की मदद से उसकी हत्या करवा दी। बर्नी का कथन है, अलाउद्दीन खिलजी राजा अभिषेक पर बर्नी का कथन है कि शहीद सुल्तान फिरोज खिलजी के कटे मस्तिष्क से अभी रक्त टपके ही रहा था कि शाही चंदोबा अलाउद्दीन खिलजी के सिर पर रखा गया और उसे सुल्तान घोषित कर दिया गया। ये था Firoz Khilji. Okay, thank you. कुछ विशेष बातें। फिरोज खिलजी जब शासक बना तो वो सत्रह वर्ष का था और उसकी जो उपलब्धियाँ हैं वो है मलिक छज्जू के विद्रोह को, कड़ा मानिकपुर के विद्रोह को दमन करना और रणथंभौर पर असफल अभियान करना, मंडोर जहान को जीतना, मंगोल आक्रमणकारी हलाकू के पोते अब्दुल्ला को हराना, उलगू खां को दिल्ली के आसपास बसाना और उसे अपनी पुत्री का विवाह करना, देवगिरी पर उसके भतीजे द्वारा आक्रमण करना, उसे धन प्राप्त करना, सिद्धि मौला के विद्रोह का दमन करना, ये उसकी प्रमुख उपलब्धियाँ हैं। ये था फिरोज खिलजी। इसके साथ ये चैप्टर समाप्त होता है। Thank you.